राजेपाल आनंदी बेन पचेल के शनिवार को उत्तर प्रदेश में विधित विरुद्ध धर्म परिवर्तन प्रतिश्रेद अध्यादेल 2020 लागो करने की मन्जूरी देने के चंद घंटों बाद ही इसका विरोध शुरू हो गया है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अध्यादव ने इसका विधान सभा तथा विधान परिशद में जोरदार विरोध कर फैसला कर लिया है अखिलेश यादव ने लकनव में शनिवार को समाजवादी पार्टी मुख्याले में कहा कि उत्तर प्रदेश विजिद विरुद धर्म परिवर्तन प्रतिशेद अध्यादेश 2020 जन मानस के खिलाफ है लव जिहाद के खिलाफ कानून के नाम पर लोगों को प्रतारत करने की साज़श की जा रही है समाजवादी पार्टी के मुख्या अखिलेश यादव ने कहा कि हमारा अगला कدم समाजवादी पार्टी की नीतियों को जनता तक पहुँचाने का है केंद्र तत्ता प्रदेश की भाजपा सरकार तो दमन पर उतराई है किसानों के अपनी बात कहने पर उनके साथ सरयाम आतंकियों जैसा व्यवहार हो रहा है अनदाता पर हर तरह से हमला किया जा रहा है किसान पर ऐसी लाठी इस तरह का व्यवार इस तरीके से आतंकी हमला किसी सरकार के मात्यम से नहीं हुआ होगा जितना भारती जन्ता पार्टी की सरकार में हो रहा है इधर जब से भारती जन्ता पार्टी की सरकार आई है किसी ने किसी तरीके से सबसे ज़्यादा किसान और गरीब को बरबाद किया है और सरकार से पूछेगी किसान की आय बढ़ाने वाला कानून सरकार कब ला रही है भारती जंदा पार्टी की सरकारी एक यूजना चला रही है कि अगर आप इंटर कास शादी करते हैं तो 50,000 रुपई मिलेंगे आपको इंटर डिलिजेंग शादी करते हैं तो आपको 50,000 रुपई मिलेंगे जब सरकारी ही उजना चला रही है तो सरकारी कानून क्यों ना रही है आप कभी सोचिए कि ये वो सरकार है जिसके एक अधिकारी दूसरे अधिकारी में भर्षा चारता रोप रगा रहे हो